नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में हम SBI small cap fund के बारे में डिटेल रिव्यू करने वाले हैं, जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन इस mutual fund की आज के इस वीडियो में जानेंगे। इससे कैसे रिटर्न परफॉर्म किए हैं, किन किन कंपनीज में इन्वेस्ट करके चल रहा है, कौन कौन से सेक्टर में इन्वेस्ट करके चल रहा है। साथ ही लास्ट में हम इस mutual fund के रोलिंग रिटर्न भी जानेंगे और एक्सिस स्मॉल कैप फंड के साथ में इसकी रोलिंग रिटर्न की कैसी परफॉर्मेंस रही है उसको भी हम कंपेयर करेंगे। इस mutual fund के रिस्क रेशियोज भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप वीडियो में एंड तक बने रहेगा और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, इस SBI small cap fund का एक्सपेंस रेशियो है 0.76%, जो कि एक डायरेक्ट प्लान का एक्सपेंस रेशियो है। अगर आप रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट करेंगे तो एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा देखने को मिलेगा। इस mutual fund का असेट अंडर मैनेजमेंट 12,824 करोड़ हो चुका है। दोस्तों, ये ओपन एंडेड mutual fund है, लेकिन अगर आप वन ईयर से पहले इस स्कीम से विड्रॉ हो जाते हैं तो वन परसेंट एग्जिट लोड आपके यहाँ पे लगने वाला है। लेकिन कोशिश करें कि लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करें, वन ईयर से पहले विड्रॉ ना करें। अब देख लेते हैं दोस्तों इस mutual fund के रिटर्न्स। एनुअलाइज रिटर्न की बात करें तो वन ईयर में 18.40% के रिटर्न परफॉर्म किए, थ्री ईयर में 33.90% के, फाइव ईयर में 20.50% के एंड सिंस इंसेप्शन से 26.60% के रिटर्न इस mutual fund ने परफॉर्म किए हैं। फाइव ईयर के रिटर्न में इसकी रैंक नंबर टू रही है और थ्री ईयर के रिटर्न में इसकी रैंक नाइन है, वन ईयर के रिटर्न में भी इसकी रैंक थ्री रही है। दोस्तों, एब्सोल्यूट रिटर्न्स देखें तो सिंस इंसेप्शन से इसे 879.9% रिटर्न परफॉर्म किए हैं, यानी किसी इन्वेस्टर ने सिंस इंसेप्शन में इस mutual fund में पैसा इन्वेस्ट कर दिया होगा तो करीब उसको नौ गुना बना दिया है। नेक्स्ट इस mutual fund की होल्डिंग देख लेते हैं दोस्तों। टोटल 48 कंपनीज अपने पोर्टफोलियो में ये mutual fund लेके चल रहा है, जिनमें टॉप 10 की बात करें तो एलगी इक्विपमेंट में ये 3.90% इन्वेस्ट कर रहा है, वेदांत फैशन में 3.80%, शीला फोम में 3.50% इन्वेस्ट कर रहा है, फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज़ में 3.30%, कार्बोरेंडम यूनिवर्सल में 3.10%, ब्लू स्टार में 3.10%, वी गार्ड इंडस्ट्रीज़ में 3%, टिमकेन इंडिया में 2.70%, नवीन फ्लोराइन इंटरनेशनल में 2.70% और राजरतन ग्लोबल वायर में 2.70% इन्वेस्ट करके चल रहा है। दोस्तों, स्मॉल मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली जो दिग्गज कंपनीज हैं उनमें ये mutual fund इतना मैक्सिमम पैसा इन्वेस्ट करके चल रहा है। दोस्तों, अब हम देखते हैं इसका एलोकेशन बाय मार्केट कैप। तो लार्ज मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में बिल्कुल इन्वेस्ट नहीं कर रहा है, जीरो परसेंट इसका, और मिड मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में ओनली 13.38% इन्वेस्ट कर रहा है और स्मॉल मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में बहुत ज़्यादा 78.80% ये mutual fund इन्वेस्ट करके चल रहा है, यानी मैक्सिमम पैसा ये स्मॉल मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनीज में इन्वेस्ट करके चल रहा है।
दोस्तों, अब होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटीज़ में 92.20% ये mutual fund इन्वेस्ट कर देता है और कैश 7.80% ये मेंटेन करके चल रहा है। अब सेक्टर एलोकेशन की बात कर लें दोस्तों हम यहाँ पे, तो ये mutual fund है जो कैपिटल गुड्स में 17.40% इन्वेस्ट कर रहा है, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी में 16.20%, केमिकल्स में 12.70%, सर्विसेज में 11.60%, मेटल्स एंड माइनिंग में 10.60%, कंस्ट्रक्शन में 9.60%, कंज्यूमर स्टेपल्स में 8.10%, टेक्सटाइल में 5.20% इन्वेस्ट कर रहा है एंड अदर्स में 8.50% इन्वेस्ट करके चल रहा है। फ्रेंड्स, अब डिस्कस कर लेते हैं हम इस mutual fund के रेशियोज, जिसमें बात कर ले हम अल्फ़ा की। अल्फ़ा ये बताता है कि mutual fund अपने बेंचमार्क से कितने ज़्यादा रिटर्न जनरेट कर रहा है, तो ये 8.34% इसका अल्फ़ा है, अपने बेंचमार्क से करीब 8% से ज़्यादा के रिटर्न ज़्यादा जनरेट कर रहा है। mutual fund का बीटा 0.77% अपने बेंचमार्क से रिस्क कम लेके चल रहा है। अगर बीटा एक के बराबर होता है तो बेंचमार्क के बराबर रिस्क लेके चल रहा है। शार्प रेशियो इस mutual fund का 1.21% है, यानी बहुत अच्छे रिस्क एडजस्टेड रिटर्न ये mutual fund जनरेट कर रहा है। सोर्टिनो 1.26% है। फ्रेंड्स, इस mutual fund में मिनिमम एसआईपी आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं और वन टाइम इन्वेस्टमेंट इसमें अभी अलाउड नहीं है क्योंकि इसका जो असेट अंडर मैनेजमेंट है ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। फंड मैनेजर की बात करें तो आज श्रीनिवासन जी हैं जो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड फंड मैनेजर है। नवंबर 2013 से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं इस mutual fund के रोलिंग रिटर्न। मैंने SBI small cap और एक्सिस स्मॉल कैप के रोलिंग रिटर्न 2015 से ओपन किए हैं। थ्री थ्री ईयर के पीरियड में हम इनके रोलिंग रिटर्न चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखिए, ये रोलिंग रिटर्न का ग्राफ है जिसमें येलो कलर वाली लाइन है ये SBI small cap की है और ब्लू कलर वाली एक्सिस स्मॉल कैप की है। यहाँ पे देखें दोस्तों, हम तीन तीन साल का पीरियड है, जैसे 16 टू 19, 17 से 20, 18 से 21, 19 से 2022। यहाँ से स्टार्टिंग में फ्रेंड्स पहले SBI small cap fund की परफॉर्मेंस अच्छी थी यहाँ तक, उसके बाद एक्सिस स्मॉल कैप फंड की परफॉर्मेंस अच्छी रही है जो कि यहाँ तक अच्छी रही है। इसके बाद वापस से यहाँ पे SBI small cap fund की परफॉर्मेंस ज़्यादा देखने को मिल रही है। दोनों ही mutual fund ने अपने बेंचमार्क को बहुत अच्छे से बीट किया है, साथ ही कैटेगरी एवरेज को भी बहुत अच्छे से बीट किया है दोस्तों। और लेस देन 0% के रिटर्न बस ये एक पीरियड है यहाँ पे दिए हैं। यहाँ पे इक्विटी स्मॉल कैप नेगेटिव में 13% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था, तब SBI small cap fund भी नेगेटिव में 0.69% के रिटर्न परफॉर्म कर रहा था।
Axis small cap fund positive return perform करा था 0.91% के, यानी डाउन साइड प्रोटेक्शन एक्सिस का बेटर देखने को मिल रहा है एसबीआई के कंपैरिजन में। और ये जो पीरियड था यहाँ पे देखिए दोस्तों 2016 मार्च से 2019, इसमें SBI small cap fund के 20.23% के रिटर्न थे, तब एक्सिस स्मॉल कैप फंड के 15.05% के रिटर्न ही थे। और यहाँ पे इस वाले पीरियड में सबसे अच्छे return Axis small cap fund के थे 36.74%, वहीं एसबीआई के 30.54% के रिटर्न ही थे। और अब लेटेस्ट वाला जो पीरियड है अगस्त 2019 से अगस्त 2022, इसमें SBI small cap fund के 33.24% के रिटर्न है, जबकि एक्सिस स्मॉल कैप फंड की 31.21% के रिटर्न है। यानी करीब दोनों ही mutual fund एक दूसरे को कभी एक आगे निकल जाता है, दूसरा पीछे रह जाता है, फिर दूसरा आगे हो जाता है, पहला पीछे रह जाता है, इस तरह का है। लेकिन ये जो डाउन साइड प्रोटेक्शन वाला पीरियड था यहाँ पे एक्सिस का बेटर देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट देखिए दोस्तों, हम ये टेबल में समझिए नेगेटिव रिटर्न यहाँ पे SBI small cap fund ने 0.36% टाइम्स दिए, बहुत ज़्यादा बार नहीं दिए, जबकि एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने 0.18% टाइम दिए, इसने भी बहुत ज़्यादा बार नेगेटिव रिटर्न परफॉर्म नहीं किए हैं। ग्रेटर देन 20% के रिटर्न SBI small cap ने 32.25% टाइम्स दिए हैं, जबकि एक्सिस स्मॉल कैप फंड ने 34.06% टाइम्स दिए, यानी करीब दोनों की परफॉर्मेंस लगभग इक्वल से है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों पूरे कंपैरिजन के साथ पूरा डिटेल रिव्यू आज की इस वीडियो में आपने देखा। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.